हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू प्रिटी कॉर्नर और अगर आप चैनल पर पहली बार आये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा और आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वट सावित्री व्रत के बारे में यह व्रत क्यों रखा जाता है और 2021 में यह कब होने वाला है और किस तरहां से आप इसकी पूजा कर सकते हैं बहुत ही सरल तरीके से उसके बारे में हम आज बात करेंगे वट सावित्री का व्रत सुहागन महिलाओं के लिए बहुत ही विशेश माना जाता है और यह व्रत पूरे भारत में किया जाता है दक्षिन भारत में यह जेट की पुर्णिमा को किया जाता है वट पुर्णिमा वरत कहा जाता है वहाँ पर इसे और उत्तर भारत में यह जेट मास की अमावस्या को किया जाता है इसलिए इसे उत्तर भारत ने वट अमावस्या या बढ़सायती मावस के रूप में भी बनाया जाता है और लोकल भाशा में इसे बढ़सायती मावस ही कहा जाता है यह स्त्रियों का महत्वण पर्भ होता है सुहागन महिलाएं इस वरत को जरूर रखें इस दिन सथेवान सावित्री तथायमराज की पूझा की जाती है सावित्री ने इसी वरत के प्रभाव से अपने मृतिक पती सत्यवान को धरमराज जी से भी वापस ले आई थी ऐसा माननेता कही गई है और ऐसा कहा जाता है कि अगर सुहागन महिलाएं इस वरत को करती हैं तो उनको सुहाग अटल रहने का पुन्य प्राप्त होता है साथी साथ पती की दीधायू होती है और घर में भी सुख समरिधी आती है अब हम इसकी विधी के बारे में बात कर लेते हैं कि हमें क्या-क्या समगरी चाहिए होगी और किस विधी से इसे किया जाता है इस व्रत में वर्ट व्रिक्ष का विशेश महत्व होता है, वर्ट व्रिक्ष के नीचे ही बैटकर इसकी पूजा की जाती है लेकिन कई-कई जगां पर वर्ट व्रिक्ष की डाली को तोड़ कर घर लाकर भी इसकी पूजा करने का विधान है वत्विक्ष के नीचे मिट्टी के सत्यवान, सावित्री और भैंसे सवार यम्राज की प्रतीमा बना कर भी इसकी पूजा करते हैं पड़ की जड़ में पानी देना चाहिए, पूजा के लिए जल, मोली, रोली, कच्चा सूत, भिगोया हुआ चना, फूल तथा धूप होनी चाहिए, कई-कई जगहां पर वट व्रिक्ष के फल भी बनाया जाते हैं, उसके लिए थोड़े से आटे में गुर्ट डाल दिया जा आट वो ले सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी इनमें से एक चीज ले सकते हैं, और जो जल लेते हैं, उससे वट विक्ष को सीचते हैं, तने के चारो और धागा लपेट कर तीन बार परिकम्मा करनी चाहिए, इसके पश्चात सत्यवान सावित्री की कथा सुननी चाहिए, इ आप किसी भी बड़े रिष्टे को जिनके भी पैर चुकर आप कुछ भी दानपुन देते हैं, उन्हें दे दीजिए, नहीं तो किसी मंदिर में भी दे सकते हैं, जिस दिन वट सावित्ती का वरत होता है, उसी दिन सुभा स्नान आधिक से निर्वित होने के पश्चात, आप सिंगार जरूर करें, सोला सिंगार जरूर करने चाहिए, जो भी सुहाग भाग का हमारा वरत आता है, उस पे अच्छे से पूरे सोला सिंगार करें, हातों में महंदी अवश्य ही लगाएं, और फिर अपने मन में माता रानी का ध्यान धरते वे, ये संकल्प लें कि आयू और परिवार में सुक शानती आती है, वट सावित्री के वरत में वट यानि की वट वरिक्ष की बहुत जादा माननेता या विशेश महत्व होता है, पीपल की तरहां वट या बर्गत के पेड़ का भी बहुत जादा महत्व है, पुरानों की मानने, तो वट वरिक्ष में ब्रह्मा, विष्णू वा महेश तीनों का वास होता है इस वरत में परगत के पेड़ के चारो और घूंकर सुहाग ने रक्षा सूस्त बाहंद कर पती की लंबी आयू की कामना करती है और ऐसी माननेता है कि एक ही वरिक्ष की पूजा करने से उन्हें तीनों देपताओं का जो है आशीश प्राप्त होता है और सदसुहागन रहने का आशिरवाद मिलता है और अब बात कर लेते हैं हम समय की तो वट सावित्री वरत 2021 में पढ़ रहा है 10 जून को वट सावित्री वरत जो हमावस्यति थी है वो शुरू हो जाएगी 9 जून को दोपहर 1 बज के 8 मिनट से ही और जो की हमारी समाप्त होगी 10 जून को शाम को 4 बज के 20 मिनट पे तो इस प्रकार से जो हमारा वट सावित्री का वरत होगा वो होगा 10 जून को तो इस तरह से वरत कैसे करना है क्या क्या नियाम होते हैं क्या महत्व है मैंने आपको सब बता दिया है और वरत सावित्री वरत की कथा की वीडियो मेरे चैनल पर मैं अपलोड कर दूँगी आप जाके चेक कर सकते हैं साथी साथ वरत सावित्री से related और वीडियोज भी मैं अपने चैनल पर डाल दूँगी आप जाके चेक करिएगा जितने भी हिंदू के वरत, पूजा, पाठ, हाधी होते हैं सबकी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी तो आपको मेरे वीडियोज कैसी लग रही है प्लीज कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर अच्छी लग रही हो मेरा चैनल पसंद आ रहा हो प्लीज लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा थैंक्स पर वाचिंग